नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं या बताने वाला हूं balance sheet finalization adjustment entries. जब हम Balance sheet ko final करते हैं तो उसमें काफ़ी सारी Adjustment Entries हमें करनी होती है। तो वो कौन-कौन सी एंट्रीज़ हैं आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बने रहिए इस वीडियो के साथ। और यदि अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। यदि आप सेकंड वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा Adjustment Entries के ऊपर। ठीक है, तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ expenses payable entry, expenses payment to next year. अब मार्च का ईपीएफ और ईएसआईसी है, ठीक है। अब हम मार्च का ईपीएफ और ईएसआईसी की जो पेमेंट है वो मार्च में तो करते नहीं है, हम करते हैं अप्रैल में, यानी कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में। तो हमें पेबल की एंट्री करनी होती है। जैसे मान लीजिए ईपीएफ और ईएसआईसी है, ठीक है, दस हज़ार रुपये करनी थी हमें दोनों की मिलाकर। फिर उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस था पाँच हज़ार रुपये मार्च का था, लेकिन उसकी फिर जो हमने पेमेंट की वो करी अप्रैल में। तो होता क्या है, जिसकी पेमेंट हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में करते हैं तो वो हमें ट्रांसफर भी करना होता है Balance sheet में। तो Balance sheet में ट्रांसफर करने के लिए हमें पेबल की एंट्री करनी होती है। EPF and ESIC expenses account debit, ठीक है। तो ईपीएफ और ईएसआईसी इसको हम डेबिट करेंगे, क्यों? क्योंकि ये खर्चा है, सभी खर्चे हमारे डेबिट होते हैं, ठीक है। दस हज़ार रुपये। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट, तो ये भी हमारा खर्चा है, सभी खर्चे हमारे डेबिट होते हैं, ठीक है। इसलिए ईपीएफ एंड ईएसआईसी और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस इसको हमने डेबिट किया, क्यों? क्योंकि सभी खर्चे डेबिट होते हैं। दस हज़ार ये, पाँच हज़ार ये। अब क्रेडिट किसको करेंगे? अब आपको एक लेजर बनाना है, ईपीएफ का अलग बनाना है और ईएसआईसी का अलग बनाना है। जैसे कि ईपीएफ पेबल और ईएसआईसी पेबल। अंडर ग्रुपिंग में जो आएगा वो आएगा करंट लायबिलिटी। किसमें आएगा? करंट लायबिलिटी में। अब इसको कर देंगे हम क्रेडिट। अब जैसे कि EPF and ESIC payable account credit दस हज़ार रुपये। उसके बाद टू इलेक्ट्रिसिटी पेबल, तो इसको भी हमने क्रेडिट कर दिया पाँच हज़ार रुपये से, ठीक है। अब इसको हमने क्रेडिट क्यों किया ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए हमने इसका लेजर बनाया करंट लायबिलिटी में। लायबिलिटी हमारी क्या होती है? लायबिलिटी हमारी क्रेडिट होती है, इसलिए हमने इसको क्रेडिट किया। खर्चे हमारे डेबिट होते हैं तो इसलिए हमने डेबिट करा खर्चों को, और पेबल की जो हमने लेजर बनाया इसको हमने क्रेडिट करा, क्यों? क्योंकि ये लायबिलिटी है, सभी लायबिलिटीज हमारी क्रेडिट होती है। तो जो हमारी मार्च की सैलरी होती है उसकी पेमेंट एम्प्लॉयज़ को हम कब करते हैं? अप्रैल में, दस या बीस तारीख में, ठीक है। तो हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर हमारा हो जाता है अप्रैल में। तो हमारी जो इसकी एंट्री होगी वो क्या होगी? सैलरी एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट, खर्चा इसलिए डेबिट कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए पचास हज़ार रुपये है, टू सैलरी पेबल, तो इसका भी एक लेजर बनाना है आपको सैलरी पेबल के नाम से, और अंडर ग्रुपिंग किस में रखना है? करंट लायबिलिटी में। लायबिलिटी है इसलिए इसको हमने क्रेडिट किया है, ठीक है। और एक एंट्री होती है हमारी ऑडिट फी पेबल की। यदि आपकी बुक्स पर ऑडिट एप्लीकेबल है, ठीक है, यदि आपकी बुक्स पर ऑडिट एप्लीकेबल है तो आपको एक ऑडिट फी पेबल की एंट्री भी करनी होती है।
तो जैसे कि इसमें ऑडिट फी एक्सपेंसेस को हम डेबिट करेंगे, यानी कि जो ऑडिट की फ़ी है किसकी, सीए की, ठीक है, तो ये एक खर्चा है और सभी खर्चे हमारे डेबिट होते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है सभी खर्चे हमारे डेबिट होते हैं। तो audit fee expenses account debit बीस हज़ार रुपये टू ऑडिट फी पेबल। अब उसके बाद एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स या advance from sundry debtor adjustment entry. अब देखिए ये किस लिए होती है। अब जो हमारे सन्ड्री डेटर होते हैं जिनको हमने माल बेचा है, उन्होंने हमें एडवांस पेमेंट कर दी, ठीक है, मार्च में, लेकिन हम जो माल बेचेंगे, जो माल हमारा जाएगा या बिकेगा वो बिकेगा अप्रैल में, लेकिन हमारे पास पेमेंट कब आ गई, मार्च में आ गई। तो इसकी भी एक एडजस्टमेंट एंट्री होती है। अब जैसे मान लीजिए यस ग्लास कंपनी और राज ग्लास कंपनी, इनसे दस दस हज़ार रुपये की पेमेंट हमारे पास आ गई, ठीक है, एडवांस। तो इसकी हम एक एडजस्टमेंट एंट्री करेंगे। तो जो भी हमारी पार्टी होगी उसको हम डेबिट करेंगे, जो भी हमारी पार्टी होगी उसको डेबिट करेंगे। जैसे कि Yes glass company account debit दस हज़ार रुपये, Raj glass company account debit दस हज़ार रुपये, और एक लेजर बनाना है आपको एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स के नाम से, और अंडर ग्रुपिंग में जो आएगा वो आएगा करंट लायबिलिटी के, ठीक है। ऐसे ही advance from suppliers adjustment entry, advance to sundry creditor. अब जिनसे माल खरीदा है, अब जिनसे माल खरीदा है अब उसकी भी एक एडजस्टमेंट एंट्री करनी होती है। अब जैसे मान लीजिए हमने पार्टी को एडवांस पेमेंट कर दी मार्च में, लेकिन हमारे पास जो माल आएगा वो कब आएगा, अप्रैल में, लेकिन हमने एडवांस पेमेंट कर दी, ठीक है, तो उसकी भी एक एडजस्टमेंट एंट्री होती है। एंट्री क्या होती है, तो आपको एक प्रीपेड टू सप्लायर के नाम से लेजर बनाना है, अंडर ग्रुपिंग करंट एसेट्स आएगा और इसको हम डेबिट करेंगे दस हज़ार रुपये से, और टू कंपनी जैसे कि साम ग्लास अकाउंट क्रेडिट दस हज़ार रुपये। अब उसके बाद है टीडीएस रिसीवेबल एंट्री। ये एंट्री क्या होती है, एडजस्टमेंट एंट्री। अब जैसे मान लीजिए किसी पार्टी को हमने माल बेचा और उसने हमारा टीडीएस काट लिया, तो उसकी हमें एंट्री करनी होती है। एंट्री क्या होती है, टीडीएस जैसे कि बाईस तेईस का एक लेजर बनाना है, अंडर ग्रुपिंग में जो आएगा वो आएगा करंट एसेट्स, इसको हम डेबिट करेंगे क्योंकि सभी एसेट्स हमारी डेबिट होती है, पाँच हज़ार रुपये, और हम क्रेडिट करेंगे कंपनी को, जैसे कि एस एस ग्लास कंपनी होगी, ठीक है। अब उसके बाद टीडीएस पेबल एंट्री। अब ऊपर तो था हमने माल बेचा, ठीक है, बेचने के बाद जब उसने पेमेंट की तो टीडीएस काट कर जब पेमेंट करी तो उसकी हमने यहाँ पर एडजस्टमेंट एंट्री कर ली टीडीएस रिसीवेबल एंट्री की। अब हमने माल खरीदा, ठीक है, जब हमने माल खरीदा तो हमने टीडीएस काटा, टीडीएस काटने के बाद हमने पेमेंट करी जिससे हमने माल खरीदा था, तो टीडीएस जो हम काटेंगे, जो एंट्री होगी वो होगी, देखिए पार्टी को हम यहाँ पर क्या करेंगे, डेबिट। अब ये यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक हो गई है, ठीक है, ये कॉपी पेस्ट की वजह से हुआ है। यहाँ पर आएगा हमारा पार्टी, पार्टी को हम डेबिट करेंगे और टीडीएस पेबल का एक लेजर बनाना है, अंडर ग्रुपिंग किसके आएगा, करंट लायबिलिटी के, लायबिलिटी है इसलिए हम इसको क्रेडिट कर रहे हैं, जैसे कि पैंसठ सौ रुपये। तो party account debit to TDS payable. फिर उसके बाद एक एडजस्टमेंट एंट्री होती है हमारी लेट फी की। अपने जीएसटी रिटर्न फाइल की, लेकिन वो लेट फाइल हुई है तो उसमें हमारी लेट फी लगती है। तो लेट फी हम अपने इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में नहीं दिखा सकते as per income tax rule. तो इसकी हम एक एडजस्टमेंट एंट्री करेंगे, कैपिटल अकाउंट डेबिट जैसे कि पंद्रह सौ रुपये थी, to GST late fee account credit. अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी एडजस्टमेंट एंट्री है वो है आईटीसी की। अब उसके बाद input tax credit adjustment entry. अब ये एंट्री कब होती है? देखिए ड्यूटी एंड टैक्सेस में जब आपकी आईटीसी शो हो रही है, यानी कि आपका आउटपुट कम है और आईटीसी आपकी ज़्यादा आ रही है, तो उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं किसमें, करंट एसेट्स में। तो इसकी एंट्री क्या होती है, एंट्री होती है तो जैसे कि आपको एक लेजर बनाना है जीएसटी इनपुट टैक्स क्रेडिट के नाम से, और अंडर ग्रुपिंग जो रखना है वो रखना है करंट एसेट्स, इसको करेंगे डेबिट और टू में आ जाएगा, यदि आपका सीजीएसटी है तो सीजीएसटी आ जाएगा, एसजीएसटी है तो एसजीएसटी, आईजीएसटी है तो आईजीएसटी, और ये सभी हमारे क्रेडिट हो जाएंगे। अब उसके बाद previous year TDS transfer entry. अब देखिए होता क्या है, हमारा प्रीवियस ईयर का जो टीडीएस था वो अभी भी शो हो रहा है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है। तो हमें क्या करना होता है, हमें वो ट्रांसफर करना होता है कैपिटल अकाउंट में, नहीं तो वो हमेशा हमारा बैलेंस शीट में शो करेगा। अब जो हमारा टीडीएस था वो तो हमारे बैंक अकाउंट में आ गया, लेकिन अब भी हमने शो किया हुआ है किसमें, करंट एसेट्स में। तो जो करंट एसेट्स में शो किया हुआ है उसको हम ट्रांसफर कर देंगे किसमें, कैपिटल अकाउंट में। तो कैपिटल अकाउंट डेबिट पचास हज़ार रुपये टू टीडीएस प्रीवियस ईयर, जैसे कि हमारा बाईस तेईस अकाउंट क्रेडिट, ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी एंट्री है वो है डेप्रिसिएशन एंट्री। तो ये डेप्रिसिएशन एंट्री आपको पता होगा या मैं आपको बता देता हूँ। तो डेप्रिसिएशन एंट्री जो होगी वो होगी डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट, ठीक है, पचास हज़ार रुपये, टू मशीनरी अकाउंट क्रेडिट पच्चीस हज़ार रुपये, टू कार अकाउंट क्रेडिट पच्चीस हज़ार रुपये। उसके बाद जो हमारी एडजस्टमेंट एंट्री है वो है रीपेमेंट शेड्यूल एंट्री। जैसे मान लीजिए आपने लोन लिया हुआ है, ठीक है, लोन लेने के बाद जब वो बैंक में एंट्री आती है तो आप उसको एक लेजर में ही शो कर देते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है। जब आपकी बैलेंस शीट फाइनल होती है तो उसमें आपको, अब आपने जो पेमेंट की, इंस्टॉलमेंट की, उसमें प्रिंसिपल अमाउंट और लोन इंटरेस्ट अमाउंट दोनों ही ऐड होती है, लेकिन आप पूरी की पूरी अमाउंट किस में डाल देते हैं, लोन में। तो आपको इसकी एंट्री कैसे करनी है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो आपको अलग दिखाना है और जो लोन इंटरेस्ट है वो आपको अलग दिखाना है। ये आपको कहाँ से पता चलेगा, रीपेमेंट शेड्यूल से। तो आपको रीपेमेंट शेड्यूल लेना है और उससे प्रिंसिपल अमाउंट हर महीने की और इंटरेस्ट अमाउंट आपको चेक करनी है। एंट्री क्या होगी, जैसे कि H D F C loan account debit, interest account debit और टू पी एन बी बैंक, यानी कि टू बैंक। तो इसमें प्रिंसिपल अमाउंट हमारी अलग आ गई और इंटरेस्ट की अमाउंट यहाँ पर अलग शो हो गई। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी एडजस्टमेंट एंट्री है वो है इनकम टैक्स प्रोविजन एंट्री। तो हमें इनकम टैक्स प्रोविजन की एंट्री करनी होती है, tax account debit to provision for tax account credit. अब इसका जो लेजर बनाना है आपको, इनकम टैक्स का एक लेजर बनाना है, अंडर ग्रुपिंग कैपिटल अकाउंट आएगा, ठीक है, और फिर उसके बाद प्रोविजन फॉर टैक्स का एक लेजर बनाना है और अंडर ग्रुपिंग जो आएगा वो आएगा करंट लायबिलिटी या प्रोविजन के, ठीक है। एंट्री आपको क्या बनानी है इसमें, income tax account debit to provision for tax account credit.
अब उसके बाद एडवांस टैक्स एंट्री। अब आपने जो एडवांस टैक्स जमा किया है तो वो आपको अपनी बैंक स्टेटमेंट में चेक करना है। कभी-कभी क्या होता है, हम एंट्री को गलत जगह पर ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है। तो आपने जो एडवांस टैक्स जमा किया है उसकी एंट्री सिंपल होगी, होगी एडवांस टैक्स अकाउंट डेबिट, जैसे कि डेढ़ लाख रुपए टू बैंक या कैश। अब उसके बाद जो लास्ट में हमारी एंट्री है एडजस्टमेंट एंट्री, वो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ट्रांसफ़र करना किसमें, कैपिटल अकाउंट में। तो लास्ट में जब हमारी कंप्लीट balance sheet final हो जाती है तो हमें जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उसको ट्रांसफ़र करना होता है किसमें, कैपिटल अकाउंट में। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा और कैपिटल हमारी क्रेडिट हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी balance sheet final करने के लिए कुछ Adjustment Entries. तो ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।